हेलो दोस्तों, नमस्कार। अपने इस यूट्यूब चैनल पे मैं आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे यूपी Polytechnic Lecturer रिक्रूटमेंट 2021 के बारे में और एक धमाकेदार चूँकि न्यूज़ आई है जिसका हम सभी लोगों को बहुत ही बेसब्री से इंतजार था और मैं जानता हूँ कि मैक्सिमम कैंडिडेट जो 2021 से रिक्रूटमेंट से रिलेटेड हैं, जो उसमें सफल घोषित हुए हैं और जो लोग कम से कम चार या पाँच महीने से अपने ज्वाइनिंग लेटर का इंतजार कर रहे थे, उनको अब पता हो गया है कि बहुत सारे ब्रांचेज के लिए 2021 के कैंडिडेट को joining letter इशू कर दिया गया है दो दिसंबर की डेट में। आज के इस वीडियो में हम उस joiningletter को डिटेल में डिस्कस करने नहीं आए हैं। हम ये डिस्कस करेंगे कि joiningletter तो जारी हो गया, joiningletter जारी होने के बाद आपको जो भी Polytechnic College मिला है उस Polytechnic College में कौन से डॉक्यूमेंट लेके आप जाएँगे और कितने दिनों बाद जाएँगे ताकि आपकी ज्वाइनिंग स्मूथली हो जाए। तो सबसे पहले तो दोस्तों मेरी तरफ से, मेरे इस चैनल की तरफ से, मेरे सारे व्यूअर्स और सब्सक्राइबर्स की तरफ से उन सभी कैंडिडेट्स को बहुत बहुत बधाई जिनको कि joiningletter मिल चुका है और बहुत बहुत मेरी तरफ से शुभकामनाएँ भी। अब दोस्तों बात करते करेंगे कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपको लेके जाना है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये बात बताऊंगा कि जो डिफरेंट Polytechnic Lecturers हैं, जहां पे आपको पोस्टिंग मिली हुई है, किसी एक को कहीं पे मिली होगी, किसी दूसरे कैंडिडेट को कहीं और पे मिली होगी, तो ये डिपेंड कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको सबमिट करने हैं ये डिपेंड करेगा वहाँ के प्रधानाचार्य पे जो आपको ज्वाइनिंग कराएंगे। क्योंकि कुछ Polytechnic College के प्रिंसिपल जो है कुछ एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट्स मांग रहे हैं, कुछ Polytechnic Colleges के प्रिंसिपल जो है कुछ डॉक्यूमेंट्स कम मांग के भी ज्वाइनिंग दिला दे रहे हैं। तो ये डिपेंड करेगा कि आपके प्रिंसिपल आपसे क्या चाहते हैं, वो अपने हिसाब से डिमांड्स करेंगे। क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन मैंने 2014-15 के जो रिक्रूटमेंट के कैंडिडेट थे 2014-15 के, चूँकि आप लोग जानते हैं कि उनको joiningletter जारी कर दिया गया है, तो 2014-15 के जो कैंडिडेट्स हैं उनके उनसे पूछ के मैं ये इन्फॉर्मेशन बताया हूँ। और जब मैं कांटेक्ट किया चार पाँच छः लोगों से तो उनमें से जो इन्फॉर्मेशन मिली है उस हिसाब से बता रहा हूँ। और मैं मैक्सिमम डॉक्यूमेंट्स भी बता दूंगा जो कि हम कैंडिडेट्स के पास, कैंडिडेट से प्रिंसिपल्स ने मांगे हैं। तो सबसे पहले तो जो कॉमन बातें हैं वो सबसे पहला ये है कि जब भी हम एज ए कैंडिडेट join करने पॉलिटेक्निक जाएंगे तो एक एप्लीकेशन लिखना पड़ेगा प्रिंसिपल के नाम से। एक एप्लीकेशन लिखेंगे कि हम रिपोर्ट करके join करना चाहते हैं और उसमें रेफरेंस देंगे कि यूपीपीएससी जो भी उत्तर प्रदेश प्राविधिक शिक्षा विभाग अनुभाग टू की उस लेटर का भी रेफरेंस देंगे और बताएंगे इस सीरियल नंबर पे मेरा नाम है और मैं अपनी सेवा प्रस्तुति के लिए यहाँ पे प्रस्तुत, मतलब जो भी ज्वाइनिंग के लिए या अपना योगदान देने के लिए आपके विद्यालय में आज प्रस्तुत हूँ, कृपया मतलब मुझे, अ, इसे स्वीकृत करके मुझे नियुक्त करने का, अ, वो करें, कृपा करें, या जो भी आप अपने शब्दों में लिखेंगे वैसे लिखेंगे। तो एक एप्लीकेशन लिखना पड़ेगा ज्वाइनिंग के लिए।
सबसे पहला ये डॉक्यूमेंट है। दूसरे नंबर पे जो डॉक्यूमेंट के रिक्वायर्ड है वो सारे एजुकेशनल, आपके जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन डॉक्यूमेंट है वो, जैसे टेंथ का मार्कशीट सर्टिफिकेट, टेंथ का टेंथ का मार्कशीट सर्टिफिकेट, फिर ट्वेल्थ का मार्कशीट सर्टिफिकेट, फिर बीटेक का मार्कशीट सर्टिफिकेट, अगर आप इतने हैं तो, अगर एमटेक हैं तो एमटेक का भी आपको मार्कशीट सर्टिफिकेट, पीएचडी है तो पीएचडी का भी आपको मार्कशीट सर्टिफिकेट, जो भी पीएचडी की जो उपाधि है, मतलब मार्कशीट सर्टिफिकेट कहना गलत होगा, जो भी पीएचडी की उपाधि है वो भी आपको ये सारे डॉक्यूमेंट्स यानी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन से रिलेटेड जितने डॉक्यूमेंट्स हैं वो सब आपको वहाँ पे ले जाना है। तीसरे नंबर पे दोस्तों मैं आपको बताऊँ कि थर्ड नंबर पे जो ज़रूरी है वो आपके आईडी आईडी कार्ड से रिलेटेड, जैसे आपको पैन कार्ड का अपना फोटोकॉपी ले जाना है, ओरिजिनल भी लेके जाइए अपने पास, लेकिन पैन कार्ड की फोटोकॉपी ले जाइए, आधार कार्ड की फोटोकॉपी ले जाइए, तो ये भी आपको वहाँ पे लेके जाना है। हाँ, तो तीसरे नंबर पे मैंने बता दिया कि पैन, आधार और एक साथ ही साथ में निवास भी लेके जाना है। पैन कार्ड, आधार कार्ड, निवास कार्ड, पैन, आधार, निवास। अगर आप किसी कास्ट के हैं, ओबीसी के हैं तो ओबीसी सर्टिफिकेट लेके जाइए, एससी सर्टिफिकेट ले जाइए, कास्ट कैटेगरी के भी डॉक्यूमेंट आपको वहाँ पे लेके जाना है। अब उसके बात करें तो पासपोर्ट साइज फोटो भी लेके जाना है, एटलीस्ट पाँच पासपोर्ट साइज फोटो ले लीजिएगा, वो भी आप वहाँ पे लेके जाइए ज्वाइन करते वक्त। और एक डॉक्यूमेंट ऐसा है जो कुछ प्रधानाचार्य लोग ले रहे हैं, कुछ प्रधानाचार्य लोग नहीं ले रहे हैं। उसमें मैं चौथे नंबर पे आपको बताऊँ तो चौथे नंबर पे जो कई जगह लिया जा रहा है, मांगा जा रहा है, तो मांगा जा सकता है कि दो पोस्ट, दो कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपको चाहिए जो कि दो डिफरेंट गैजेटेड अधिकारियों से बना हो। ये कुछ प्रधानाचार्य ने इसकी भी डिमांड करी है। ये मुझे समझ में नहीं आया क्यों डिमांड करी, क्योंकि पुलिस वेरिफिकेशन वगैरह के बाद जब ज्वाइनिंग आप कर रहे हो तो ऑलरेडी आप पूरी तरीके से अच्छे हो, लेकिन फिर भी ये दो कैरेक्टर सर्टिफिकेट मैं लिख दे रहा हूँ, बोल भी रहा हूँ, तो कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपको चाहिए और दो गैजेटेड ऑफिसर से वो बना होना चाहिए, प्रमाणित होना चाहिए ऐसा। तो समरी दे लेते हैं दोस्तों। पहला तो ये कि एक एप्लीकेशन होगा, एप्लीकेशन। दूसरे में ये होगा सारे एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स, चाहे टेंथ का, ट्वेल्थ का, बीटेक का, एमटेक का, उसके बाद पीएचडी का। और तीसरे नंबर पे हमने बताया आपको, तीसरे नंबर पे हमने बताया कि जो आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड, निवास प्रमाण पत्र और ओबीसी या एससी जो भी आपका कास्ट सर्टिफिकेट है उससे रिलेटेड डॉक्यूमेंट आपको वहाँ पे ले जाना है। चौथे नंबर पे मैंने आपको बताया कि पासपोर्ट साइज फोटो वहाँ की कॉपी ले जानी है। पाँचवें नंबर पे मैंने बताया कि दो गैजेटेड ऑफिसर से बना हुआ कैरेक्टर सर्टिफिकेट, दो कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपको ले जाना है। ये कुछ कुछ लोग मांग ले रहे हैं, तो हो सकता है आपके विद्यालय में भी मांगा जाए, तो ये आप चाहें तो एडवांस में बना के रख लीजिए या मांगते हैं तो फिर आप उसके बाद में सबमिट करिएगा।
एक, एक और चीज़ रह गई दोस्तों कि आप ये पूछ सकते हो कि ये सब कितनी कॉपी लेके जानी है, तो मैक्सिमम तीन कॉपी यानी तीन प्रतियों में ये सारा डॉक्यूमेंट आपको लेके जाना है, यानी फोटो कॉपी जो भी आप ले जा रहे हैं वो तीन प्रति में ले जाइए। तो ये ले जाके आप वहाँ पे आराम से ज्वाइन कर सकते हैं। दूसरा दोस्तों, जैसा कि आप जानते होंगे कि वो जो लेटर, ज्वाइनिंग लेटर जारी किया गया है वो दो दिसंबर, उस पर डिस्पैच डेट दो दिसंबर 2022 की है, तो दो बारह दो हज़ार बाईस की है, तो आप समझिए चार पाँच दिन छः दिन वो वहाँ से डायरेक्टरेट को जाता होगा, डायरेक्टरेट से जाके फिर आपके प्रिंसिपल के पास आता है। तो ये आने, ये डॉक्यूमेंट आने में भी थोड़ा सा टाइम लगता है, ईमेल के थ्रू वो लोग कम्युनिकेट करते हैं। तो अगर आप तुरंत ही पहुंच जाइएगा तो हो सकता है कि तुरंत ही उनके पास लेटर नहीं है तो आपको रिफ्यूज मना भी कर देंगे कि नहीं, जब तक प्रिंसिपल को लेटर नहीं आएगा डायरेक्टरेट से तब तक वो आपको ज्वाइनिंग नहीं देंगे। तो ऑब्वियसली एक हफ्ते वेट करके ही आप जाइए। कहने का मतलब दो हो गया तो नौ दस तारीख तक अगर आप अपने पॉलिटेक्निक जाते हैं या एक बार कांटेक्ट कर लें, कोई कांटेक्ट करने में भी कोई बुराई नहीं है, एक बार कांटेक्ट कर लें कि क्या लेटर आ गया है क्या, क्योंकि वो शुरुआत में जो है आपको तुरंत ही ज्वाइनिंग दिला दें, इसके चांसेस थोड़े कम रहते हैं। जब उनके पास लेटर मिल जाएगा तो आप ये सारे डॉक्यूमेंट जो मैंने अभी मेंशन किया वो लेके जाइएगा तो आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही साथ में चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब करें। और लास्ट में दोस्तों इतनी अच्छी खबर है, इतनी बढ़िया खबर है, सच में मैं भी बहुत खुश हूँ और साथ ही साथ मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग भी बहुत ही खुश होंगे। तो मेरी तरफ से बहुत बहुत बधाई, congratulations to everyone who got their joining letter. और जो लोग नहीं पाए उनकी उनका भी इंतजार अब जल्दी खत्म होने वाला है, दिसंबर में उनको भी joiningletter मिल जाएगी। तो all the best from my side for your new job and new journey. Thank you.